युद्ध संख्या से नहीं, साहस, बलिदान और मात्र भूमी पर मर मिटने के जजबात से जीते जाते हैं। इतिहास में ऐसी वीर गाथाओं की कोई कमी नहीं, जब चंद वीर जवान अपनी आन, बान, शान पर अपने प्राणों को न्योचावर कर दुश्मन के इरादों को विभल करने में सफल हुए हैं। स्थित सी आर पी एफ की सर्दार पोस्ट उसके मनसूबों के रास्ते में सबसे बड़ी बाधा थी। और आगे बढ़ती पाकिस्तानी फौज के पाओं वहीं थम गए। भारी गोला बारी के बीच जवानों ने अपनी जान पर खेल कर मोर्टार फायर से दुश्मन की अब्जरवेशन पोस्ट को उड़ा दिया। कि उसकी फायरिंग से सर्दार पोस्ट पर मौजूद सभी लोग या थो मारे गए हैं या घायल हो गए हैं। मगर पाकिस्तानी सेना के नज़दी काते ही सर्दार पोस्ट से फायर खोल दिया गया। योचना काम्याब रही और इस सजानक हमले से पाकिस्तानी सेना के पाउं उखड गए। बहादुरी से लड़ते हुए सरदार पोस्ट के जवान नकेवल क्रोस फाइरिंग में फसी अपनी रात्री गश्थ पार्टी को सुरक्षुत निकालने में काम्याब रहे बलकी पोस्ट पर खत्म हो रहे एमिनिशन के बावजूद पाकिस्तानी फौज को तब तक रोकने में क 5 बजे तक पूरे 15 घंटे तब तक रोके रहे जब तक भारतिय सेना की टुकडियां वहां नहीं पहुँच गई पीछे लोटती हुई पाकिस्तानी सेना अपने पीछे दो अधिकारियों सहित 34 सैनिकों के शव छोड़ गई और 4 सैनिकों को जीवित पकड़ लिया गया इस अभूत पूर्व युद्ध में कॉंस्टेबल शमशेर सिंग, नायक किशोर सिंग, कॉंस्टेबल ग्यान सिंग, लांस नायक गणपतराम, कॉंस्टेबल हरी राम और कॉंस्टेबल सिंधवीर प्रधान ने अपनी मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपने प्राण निय च्छावर कर दिये ये एक असमान युद्ध था जिसमें नियमित सेना के करीब साड़े तीन हजार सैनिकों का मुकाबला एक अर्ध सैनिक बलकि दो कमपनियों के जवान कर रहे थे उन्होंने न केवल वीरता के साथ ये मुकाबला किया बलकि पाकिस्तानी सेना के दात खटे क उसे पीछे लोटने को मजबूर कर दिया ततकालीन ग्रिहमंत्री बुलजारी लाल नंदा ने कहा कि ये युद्ध सिर्फ भारतिये पुलीस के इतिहास में ही नहीं बलकि दुनिया के सैनिक युद्धों के इतिहास में दर्ज किया जाएगा देश ने सरदार पोस्ट की उस पहादुरी और जामाजी का परिचय दिया हो इससे पहले चीनी सीमा से सटे होट स्प्रिंग्स में 21 अक्टूबर 1969 को चीनी सैनिकों की एक टुकडी के साथ लड़ते हुए CRPF के दस वीर जवानों ने मात्र भूमी की रक्षा में अपने प्राणों का सर्वोच बलिदान देकर अपना नाम शौर्य वीरता के इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए दर्ज कर लिया होट स्प्रिंग्स में इन शहीदों की स्मृती में स्थापत स्मारक पर खुदे शप्द हर पुलीस अधिकारी के लिए करतव्य पर मर मिटने का संदेश है इन वीरों की शहादत को पूरे देश के पुलीस बल हर साल पुलीस मारक दिवस के रूप में मनाते हैं ये दोनों घटनाएं CRPF के तिहास में वो मील के पत्थर साबित हुई जो आने वाली पेडियों के लिए प्रकाश स्तंभ का कार्य करती रही है और इसी प्रकाश की लौ में बल की आने वाली पेडियों ने देश के समक्ष खड़ी हर चुनौती का सामना उसी द्रडता और प्रतिवधता के साथ किया है सामप्रदाइक दंगों और दंगों जैसी स्थितियों से निपटने के लिए विशेश रूप से गठित 10 Rapid Action Force Battalion है महिला उपद्रवियों से निपटने तथा महिलाओं के प्रति समवेद अन्शीलता के लिए 5 महिला बटालियने माउंवादी हिंसा से निपटने के लिए विशेश रूप से प्रशिक्षित 10 कोब्रा बटालियने सदैव उपलब्द और तैनाथ हैं तेश की एकता और अखंडता की सुरक्षा के लिए उत्तर पूर्व में भड़की वित्रोह की आग, आतंकवाद की आग में छुलस्ते पंजाब के खेत और खलिहान, धर्ती के स्वर्ग कश्मीर के खुश्नमा बादियों में गूंचती गोलियों की आवाज और बम धमाको को CRPF के जवानों ने अपने सीने पर छेल कर दुश्मनों के इरादों को धुस्त कर अपनी इसी प्रतिबधता और संकल्प को दोहराया है और आज अपने अन्यस योगी बलों के साथ नकसल प्रभावित इलाकों में भी उसी समर्पण और प्रतिबधता के साथ डटे हैं विगत सोलह वर्षों में दुर्दांत माववादी किशन जी सहित 770 माववादियों का सफाया, 17,650 माववादियों की गिरफतारी, 8,549 हथियारों, 74 टन गोला बारूद और 10,677 बारूदी सुरंगों की बरामदगी ने निश्च थी इन इलाकों की रक्त रंजित भूमी पर शांती बहाली और विकास का मार्ग प्रशस्त किया है यही नहीं, भारतिय लोकतंत्र के महापर्व आम चुनावों का निश्पक्ष एवं शांती पूर्ण संचलन, प्राकृतिक आपदाओं के तोरान बचाव और राहतकार्य, तथा संयुक्त राष्ट शांती मिशनों के तहत तैनाती के तोरान, बलने कर्तव्य परायानता ये एक अमिट पहचान बनाई है, श्री नगर हवाई अड़े पर हुए हमले को विफल करना, अयोध्या परिसर पर हमले के आतंकवादियों के मनसूबों को ध्वस्त करना, और संसत पर हुए हमले को एक अडिक चटान की तरह विफल कर देना साबत करता है, कि देश भक्ति के जिस जजबे ने एक पूरी पाकिस्तानी ब्रिगेड को खदेर दिया था, वो जजबा, अनुभव, कोशल और समय की कसोटी पर तपकर और प्रकर हो उठा है, अब तक बल के 2021 रण बांकुरों की शहादत प्रमान है, देश की एकता और अखंडता की हुए मर मिटने के केंद्रिय रिजर्व पुलिस बल के संकल्प का, एक जोर्ज क्रॉस, तीन किंग्स पुलीस मेडल फो गैलंटरी, एक अशोक चक्र, एक कीर्थी चक्र, एक पदमश्री, एक वीर चक्र, चौदा शौर्य चक्र, उन्चास वीरता के लिए पुलिस एवं फ पदक, एक युद्ध सेवा मेडल, पांच सेना मेडल, चार विशिष्ट सेवा मेडल, 1146 वीरता के पुलीस पदक, तीन जीवन रक्षा पदक, सो प्रधान मंत्री के जीवन रक्षा पदक, और पांच IPMG, पदकों की ये श्रिंखला सर्दार पोस्ट में रजी गई परंप आके ही प्रवाह का निर्वाह है, ये देश की प्रतिष्ठा के प्रती हमारी प्रतिज्या और उसकी रक्षा के लिए हमारी प्रतिबद्धता और संकल्प के प्रतीक भी है